नमस्कार दोस्तों, मैं नारायण साहनी स्वागत करता हूं अपने चैनल पे। आज के वीडियो में हम बायोलॉजी के कुछ क्वेश्चनों को फनी ट्रिक की सहायता से हल कराएंगे। बहुत से ऐसे एग्जामिनेशन हैं जैसे कि एसएससी, रेलवे या बोर्ड एग्जाम हो, जिसमें पूछ लिया जाता है कि भूमिगत तना वाली फसलों के नाम बताओ, यानी कि भूमि के अंदर जिस फसल की तना होती है उसका क्या नाम है। इसके साथ ही साथ कौन से ऐसे रोग हैं मनुष्य में जो विषाणुओं के द्वारा होते हैं। और आज हम इसी टॉपिक पर कुछ फनी ट्रिक की सहायता से आपके ये सारे जो डाउट है इसको क्लियर करने वाले हैं। तो बस आपको वीडियो को अंत तक देखना है, पाँच से सात मिनट का वीडियो होगा और इतने में ही आप बहुत सारे बायोलॉजी की चीज़ों को सीख जाएंगे। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इसे अपने मित्रों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो प्यारे मित्रों, यहाँ पर हम सबसे पहले जानेंगे भूमिगत तने वाली फसलों के बारे में, जो कि यहाँ पर हमने बोर्ड पर भी नोट किया है। भूमिगत तने वाली फसलें, ऐसी कौन सी फसलें हैं जिसकी जो तना है भूमि के अंदर पाया जाता है, और इसके लिए बहुत ही मज़ेदार ट्रिक है। कौन सा ट्रिक है? तो हद कर दी आपने। हमारा ट्रिक यही होगा जो कि फनी होगा, देखने में फनी लग रहा है। बहुत सारी चीज़ों में बोला जाता है हद कर दी आपने, हद कर दी आपने, और एक गाना भी यहाँ पे चला था हद कर दी आपने वाला। तो आपको ये चीज़ें याद होगी और इससे आप जो है याद कर लेंगे भूमिगत तने वाली फसलों के बारे में। क्या है ये भूमिगत तने वाली फसलें? तो यहाँ पर देखना प्यारे साथियों, यहाँ पर है हद। हद का मतलब है क्या? हल्दी। क्या है? हल्दी। तो जो हल्दी है उसकी जो तना है वो क्या होती है? भूमिगत होती है। इंग्लिश इसका होता है टर्मरिक, टर्मरिक। उसके बाद से यहां पर दिया गया है कर। कर का मतलब है क्या? केसर। कर का मतलब है क्या? केसर। इंग्लिश में बोला जाता है सेफ्रॉन, सेफ्रॉन। उसके बाद से यहां पर क्या है? दी। तो दी का मतलब ऐसे ही समझ में आता है, दी का मतलब है आदि, आदि मतलब कि अदरक, अदरक। इसको इंग्लिश में बोला जाता है जिंगर। आगे यहां पर लिखा गया आपने, तो यहां पे आ का मतलब है क्या? आ का मतलब है आलू, आलू यानी कि पोटैटो, पोटैटो। इसके साथ ही साथ यहाँ पे पो, पो का मतलब क्या है? पो का मतलब है प्याज, प्याज। इंग्लिश में बोला जाता है ओनियन, ओनियन। तो प्यारे साथियों, यहाँ पर आपको यदि ये ट्रिक पता है तो इतनी सारी फसलों का नाम याद हो जाएगा। और ये ऐसी फसलें हैं जिसका जो तना है वो भूमिगत होता है, भूमि के अंदर होता है और तना वाला भाग ही इनका खाया जाता है। एक बात ये भी याद रखना कि तने वाला भाग ही इसका क्या होता है, खाया जाता है, मतलब खाने में उपयोग में लाया जाता है। तो ये भी बात याद रखना।
भूमिगत तने वाली फसलें, ऐसा तना जिसको कि खाने में उपयोग में हम लोग लाते हैं। तो इसके लिए जो ट्रिक है बहुत ही फनी है, जो है क्या, हद कर दी आपने। यहाँ पर हद का मतलब है हल्दी, उसके बाद से कर, कर का मतलब है केसर यानी कि सैफरॉन, दी, दी का मतलब है आदि यानी कि अदरक यानी कि जिंगर, और यहाँ पे आ का मतलब है क्या, आलू यानी कि पोटैटो, और प का मतलब क्या है, प्याज, और यहाँ पे ने जो है साइलेंट है। उम्मीद करते हैं कि आपको ये ट्रिक अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगला हमारा ट्रिक है विषाणुओं से संबंधित, विषाणुओं से होने वाले रोग। मानव शरीर में ऐसे कौन से रोग हैं जो कि विषाणुओं से होता है, और यह भी ट्रिक बहुत ही फनी है, ध्यान देना। ट्रिक क्या है यहाँ पे, ए चाची इन्हें डांटो। भाई चाची का लड़का है और कोई कह रहा है कि चाची उन्हें क्या करो, डांटो, और यदि नहीं मान रहा है तो क्या करो, खरे गाल पर छापो। कहने का मतलब चाची का लड़का है और कोई बोल रहा है, बदमाशी कर रहा है, कोई बोल रहा है कि ए चाची इन्हें डांटो, और यदि वो नहीं मान रहा है तो ध्यान देना खरे गाल पर छापो। और यही हमारा ट्रिक है, और ट्रिक बहुत ही फनी है, आपको ये ट्रिक याद भी हो गया होगा। और ध्यान देना यहाँ पे ए का मतलब है एड्स, एड्स रोग किससे होता है, विषाणुओं से। चाची, चाची का मतलब है चेचक यानी कि स्मॉल पॉक्स, ये भी होता है विषाणुओं से। उसके बाद से इन्हें, इन्हें का मतलब है इन्फ्लू, ई का मतलब है इन्फ्लुएंजा, और हे का मतलब है हर्पीज। उसी प्रकार से डांटो, इसमें डा का मतलब है डेंगू ज्वर, और टो का मतलब है क्या, ट्रोकोमा। आगे खरे, ख का मतलब है खासरा यानी कि मिजल्स, और रे का मतलब है रेबीज। रेबीज, रेबीज से तो सभी लोग डरते होंगे क्योंकि कुत्ते के काटने से ये रोग हो जाता है, इंजेक्शन लगवाना पड़ता है। वे तो कुत्ते से सभी लोग डरते हैं क्योंकि काट देगा तो कौन सा रोग हो जाएगा, रेबीज हो जाएगा। आगे गाल, गा का मतलब है गलसुआ, और ल का मतलब है, एक मिनट, गाल का मतलब है गलसुआ यानी कि मप्स। और उसके बाद से पर, पर का मतलब यहाँ पे प का मतलब है पीलिया। पीलिया कोई, हर एक कोई जानता है कि पीलिया रोग क्या होता है, यानी कि इसी को हम लोग बोलते हैं जॉन्डिस। आगे छापू, छ का मतलब है क्या, छोटी माता यानी कि चिकन पॉक्स। उसके बाद से पोपो का मतलब है पोलियो। तो प्यारे साथियों, यहाँ पर हमने विषाणुओं से होने वाले रोग के भी बारे में ट्रिक के माध्यम से बता दिया। यदि आपको ये ट्रिक आता है तो आप इतने सारे रोगों के बारे में जान जाएंगे कि ये सभी रोग किसके कारण होता है, विषाणुओं के कारण। बायोलॉजी के दो फनी ट्रिक की सहायता से हमने कुछ क्वेश्चनों को यहाँ पे बहुत ही अच्छे से सीख लिया। यदि आपको अच्छा लगता है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। अगले वीडियो में मिलेंगे साइंस के एक और फनी मज़ेदार टॉपिक के साथ, वो भी ट्रिक के साथ। तो इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thanks for watching. जुड़े रहें Narayan Sir Classes के साथ।